इसको अगर अंदर लेके जाओगे तो क्या आएगा 25PiT-PiX by 2 राइट, दा रेशो अप मैक्जिमम पार्टिकल वेलोसिटी दो वेलोसिटी तो रेखो, मैक्जिमम पार्टिकल जो होता है इन वेलोसिटी हैं, इन वेलोसिटी का वेलोसिटी क्या होता है आएट, वेलोसिटी का वैल्यू क्या होता है f into lambda और omega by k तो इस equation से हम लोग a omega and k निकालेंगे तो इसको अगर हम लोग standard equation के साथ compare करे y is equal to a sin omega t minus kx तो हमें देखो यहां पर A का value कितना मिलेगा 3 बार में omega का value कितना है 25 pi and k का value कितना है pi by 2 तो यहां पर put करो तो यह क्या आएगा A कितना है A is a 3 omega कितना 25 pi means यह आजाएगा 75 pi and V wave किया आएगा 25 pi divided by pi by 2 means यह आजाएगा 50 to the ratio of velocity of particle maximum velocity of particle to velocity of wave is 75 pi divided by 50 means यह आएगा 3 pi by 2 3 pi by 2 means option A is a correct one